आग से मैंने फर्स्टेंडर के इंग्लिश ग्रामर की न्यू सिरीस स्टार्ट की हैं जो बेसिक से स्टार्ट हैं और इसमें मैं फर्स्टेंडर के इंग्लिश ग्रामर से सभी टॉपिक्स क्लियर करूगा So, let's enjoy English 26 letters होते हैं जिने alphabet कहते हैं Alphabet two types के होते हैं Capital letters Small letters Capital letters ऐसे लिखे जाते हैं Small letters ऐसे इसे बाद alphabet को थोड़े style में लिखते हैं जिने Cursive कहते हैं Cursive Small, Cursive Small भी होती है और Capital भी होती है Cursive Simple ABCD की तरह ही होती है पर इसे थोड़े style में लिखते हैं आज मैं आपको Simple ABC Capital और Small letters लिखने की position बताऊंगा अब यह है Small letters English की notebook में four lines होती हैं कुछ alphabets ऐसे होते हैं जो first three lines से touch करते हैं जैसे B, D, F, H, L, T, K कहीं alphabets ऐसे भी होते हैं जो सिरफ one बीच की line को ही touch करते हैं वो है A, C, E, I, M, N, O, R, S, P, U, V, W, X, Z कुछ alphabets ऐसा भी होता है जो पूरी four lines को ही touch करते हैं वो है P और जो बचे वे alphabets हैं वो बाकी last की two lines को touch करते हैं J, Q, Y, G ओके गाईज आपको यह वीडियो कैसी लगी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीज़ें बाई बाई